A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में सीएसबीसी की तरफ से एक ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है। बहुत सारे छात्र इंतजार कर रहे थे कि भैया ड्राइवर का जो vacancy निकला था 722 पदों का, उसका लिखित परीक्षा आखिर कब होगा। तो लीजिए, एग्जाम डेट आ गया है, तैयारी शुरू कर दीजिए। और हाँ, ओएमआर बेस्ड एग्जाम होगा। आपको बता देना चाहते हैं कि इस बार भी इसका एग्जाम ऑनलाइन नहीं किया गया। ऑनलाइन वैसे नहीं होता है सिपाही भर्ती को लेकर, लेकिन ऑफिशियल अपडेट आ चुका है। सीएसबीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं, लेकिन छोटा सा रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। और बिहार बीएड के एग्जाम जो लोगों ने फॉर्म भरा है, इस वीडियो को देख लीजिएगा। नोटिफिकेशन आप लोगों तक नहीं गया था, यहाँ पर इस वीडियो को खासकर जरूर देख लेंगे। बेल्ट्रॉन ने अपना निकाल दिया है, जी हाँ, ज्वाइनिंग डेट दे दिया है। तो यहाँ से आज का बड़ा अपडेट यही था। सीएसबीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं और यहाँ भी एक बड़ा अपडेट आ रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। ये है सीएसबीसी का ऑफिशियल वेबसाइट, जो कि लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से भी जाके चेक कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट संख्या पाँच दो हज़ार उन्नीस है, इंपॉर्टेंट नोटिस निकाला गया है अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर, जी हाँ, regarding the written exam schedule on the fourteen October e admit card, यानी कि चौदह अक्टूबर को फाइनली अब एग्जाम होगा ही होगा। इसका ई एडमिट कार्ड जो है और specimen OMR for the convenience for the candidate, और एक साथ में ओएमआर सीट दिया गया है यहाँ पर, ताकि आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए उसके ऊपर। चलिए मैं इसको डाउनलोड करके आपको सारा डिटेल दिखलाता हूँ यहाँ पर, और वो सारे अपडेट भी यहाँ से आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये देख सकते हैं पाँच दो हज़ार उन्नीस एडवर्टाइजमेंट संख्या है, सत्रह सौ बाईस पदों की ये टोटल vacancy, जिसका एग्जाम दोस्तों चौदह अक्टूबर दो हज़ार बुधवार को, देखिए चौदह अक्टूबर को बुधवार पड़ रहा है, उस दिन इसका एग्जाम लिया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि चौदह अक्टूबर को ये सिर्फ और सिर्फ, जी हाँ, सुबह के दस बजे से लेके दोपहर के बारह बजे तक एक ही पाली का एग्जाम होगा, दो घंटे का ये पेपर होगा और अभ्यर्थियों को नौ बजे रिपोर्टिंग करना होगा एग्जाम सेंटर पे जाके। तो जिन लोगों ने इसका फॉर्म भरा है वो ई एडमिट कार्ड जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट से, जी हाँ, तेईस सितंबर को डाउनलोड कर सकेंगे। जी हाँ, आपको मैं बता दूं कि तेईस सितंबर को लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा। तो जो भी छात्र इसका फॉर्म भरे हैं, जो भी उम्मीदवार, वो अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके प्रिंट आउट जरूर निकाल लेंगे। और स्पष्ट किया जाता है कि डाक द्वारा ये कोई भी एडमिट कार्ड आपको नहीं भेजा जाएगा। आपको ये भी बता दें कि परीक्षा केंद्र पर परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए ई प्रवेश पत्र के साथ साथ आपको अपना एक पहचान पत्र भी ले जाना होगा। जी हाँ, यहाँ पे एडमिट कार्ड के साथ साथ या तो पासपोर्ट ले जाइएगा, या तो अपना आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, कोई भी एक ऐसा फोटोयुक्त पहचान पत्र होना चाहिए। ई प्रवेश पत्र पर फोटो स्पष्ट अगर नहीं है तो उपलब्ध नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में अभ्यर्थी जो है परीक्षा स्थल पर आने के साथ साथ अपना आवेदन पत्र के समरूप दो फोटोग्राफ भी लेकर जरूर जाएंगे और दो माह के भीतर खींचा हुआ ही फोटो होना चाहिए। दोस्तों तीसरा अपडेट यहाँ पे मेंशन किया गया है कि जो अभ्यर्थी किसी कारणवश ई प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं कर सके अगर, तो उनको 9 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर के पूर्वाह्न 10 बजे तक, जी हाँ शाम के 5 बजे तक आपको ये केंद्रीय चयन परिषद जो भर्ती है सिपाही भर्ती को लेकर सचिवालय हाल्ट पटना 80001 स्थित कार्यालय में अपना डुप्लीकेट ई कार्ड भी बनवा लेना होगा। तो देखिए यहाँ पे दो दूसरा अपडेट का बोला गया है कि 9 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच में सुबह 10 से शाम के 5 बजे तक आपका डुप्लीकेट एडमिट कार्ड भी बनेगा, तो ज़रूर बनवा लीजिएगा अगर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है तो। अगर फोटो नहीं है तो आप दो फोटो लेकर जाएंगे सेंटर पे, वहाँ पे आपके फोटो चिपका दिए जाएंगे और आपको अलाउड कर दिया जाएगा, लेकिन दो महीने के भीतर का फोटो वो खींचा हुआ ना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं निकल रहा है आपका एडमिट कार्ड तो आप अपना डुप्लीकेट एडमिट कार्ड 9 से 10 अक्टूबर के बीच में जी हाँ डाउनलोड करवा सकते हैं डुप्लीकेट वो भी। दोस्तों यहाँ पर है अनुक्रमांक परीक्षा केंद्रों की सूची 5 अक्टूबर जी हाँ परिषद की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी जाएगी और उम्मीदवार सुनिश्चित हो जाएंगे कि उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा या नहीं होगा या फिर उनके अनुरूप होगा। दोस्तों अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि अपने प्रवेश पत्र की परीक्षा के बाद भी सुरक्षित रखेंगे, एडमिट कार्ड को अपना सुरक्षित रख लीजिएगा और उसके बाद चरणों में चयन परिषद का जो भी यहाँ पे मांग किया जाएगा तो आपको यहाँ पे उसी के आधार पे बुलाया भी जाएगा। दोस्तों लिखित परीक्षा में जो भी आपके उत्तर पुस्तिका होगी, ओएमआर शीट होगा, स्पेसिमेन कॉपी जो है अभ्यर्थियों को सुविधा के लिए यहाँ पे अलग से एक वेबसाइट पे दिया गया है, आप देख सकते हैं। उसको आप लोग एक बार फिल करके भी प्रिंट निकाल लीजिएगा और फिल करके देखिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा, तभी एग्जाम देने जाइएगा, इसलिए ये दिया रहता है। और कोई गलती मत कीजिएगा, यहाँ पे गलती हो जाएगा तो ठीक है, एग्जाम में गलती मत कर दीजिएगा ओएमआर शीट भरने में। कोरोना संक्रमण को देखते हुए बचाव हेतु सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे। वैसे तो अभी बिहार एसटीटी का एग्जाम चल रहा था, कहीं भी देखने को नहीं मिला है सोशल डिस्टेंसिंग का ये अनुरूप, लेकिन सरकार का कहना है, वो कह देती है अपने मास्क अपना हैंड सैनिटाइजर खुद लेकर जाइएगा आप लोग, वहाँ पे कोई व्यवस्था आपको यहाँ पे सरकार के द्वारा नहीं दी जाएगी। वैसे चलिए खैर यहाँ पर बात हो गई है इन सभी के अपडेट के बारे में। ये आप देख सकते हैं ओएमआर सीट है, ये जो चीज़ें लिखी गई हैं यहाँ पे भी लिख के खुद से प्रैक्टिस कर लीजिएगा और जो भी आपका उत्तर पुस्तिका है ये यहाँ पे लिखा रहेगा। और ये जो है आपका रोल नंबर का जगह है, इसको भरिएगा अच्छे से, पेंसिल से ही ट्राई कीजिएगा, इसको प्रिंट निकाल कर। फिर प्रश्न उत्तर संख्या जो है वो आपको बताया जाएगा, यहाँ पे क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिएगा, उसको भी बताना है गोल गोल रंग के। 100 क्वेश्चन होते हैं यहाँ पर, जी हाँ 100 प्रश्नों का यहाँ पे उत्तर करना होगा आपको इस परीक्षा को पास करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे अपना इन्विजिलेटर का सिग्नेचर और यहाँ पे आपका सिग्नेचर होगा, यहाँ पे बस ख़त्म हो गया ये चीज़ें। और कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इनके लिए रिगार्डिंग, तो आप इसको ज़रूर एक बार ज़रूर से ज़रूर पढ़ लीजिएगा, कैसे कैसे फॉर्म को भरना होगा, यहाँ पे ओएमआर शीट को कैसे भरना होगा, ये सारी चीज़ें, कौन सी व्यवस्थाएं सही होती हैं, कौन सी गलत होती हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको वो सारे डिटेल यहाँ पे मेंशन किए हैं, जो कि ड्राइवर की इस 1722 पदों की vacancy के रिगार्डिंग, लिखित परीक्षा के रिगार्डिंग बताया गया है ऑफिशियली। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे और इसका प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो शाम को हमारे साथ 8 बजे जुड़िए YT education पे। कहाँ पर? YT education जो हमारा चैनल है दूसरा, उसका लिंक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में भी। वहाँ पे शाम को 8 बजे बिहार दरोगा प्रीलिम्स का तैयारी चल रहा है, उसी के रिगार्डिंग मैं कुछ ऐसे क्वेश्चन भी सेलेक्ट करके रखता हूँ जो कि इन सभी एग्जाम के बेस पर इनकी परीक्षाएँ ली जा रही हैं। तो आप लोग भी वहाँ जुड़िए और मैं जल्द ही आप लोगों के लिए बहुत नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ, तो आप लोग भी वहाँ जुड़िए YT education पर भी। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आप हमारे साथ यहाँ बने रहें, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जी हाँ दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। इसका पीडीएफ जो है मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर कर दिया है, तो आप हमारे चैनल के टेलीग्राम को भी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल का टेलीग्राम जो है आपको लिंक मिल जाएगा, चैनल के अबाउट में जाइएगा, अबाउट में जाते से ही नीचे ये सारे वो लिंक दिए गए हैं जहां से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम पे, यूट्यूब पे, व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे और इंस्टा पे भी। कोई भी डाउट होता है तो then आप हमें यहाँ पे फॉलो करें और सारे पीडीएफ जो है यहाँ पे मैं आपको शेयर कर देता हूँ टेलीग्राम पे भी, तो वहाँ से जाके इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखेंगे अपना और अपने परिवार का। और जो पुरानी वैकेंसीज के अपडेट हैं वह हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। ये सारे वीडियोस जहां भी Jobs_Notification निकाले जाते हैं नई वैकेंसीज को लेकर, ये प्लेलिस्ट में भी आप चेक कर सकते हैं सारे के सारे। ठीक है दोस्तों, चलिए धन्यवाद।